अगर आप गौर से देखिए तो यहाँ से यहाँ एक और कॉइल लगा है। तो ये कॉइल इतने ज़्यादा क्यों? यहाँ पे भी था कॉइल, यहाँ पे भी है कॉइल, तो इतना क्यों? क्योंकि ये ट्रैक जो है हमारा, ये पीसीबी ओवर गर्म ना हो इसलिए ये लगाई जाती। हेलो फ्रेंड्स, मैं मोहम्मद कुद्दूस मल्टीटेक e-vehicle लैब में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे पास एक महिंद्रा का चार्जर आया हुआ है हमारे स्टूडेंट का। तो आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि इसमें कौन-कौन से सेक्शन होते हैं और उसकी क्या पहचान है, ये हम लोग आज सीखने जा रहे हैं। और इसमें कुछ बड़ा चीज़ें हैं, कुछ नई चीज़ें हैं, ये भी आप सीखेंगे। तो हमने टाइम बचाने के लिए इसको खोल रखा है और इसको आपको खोलना है। जैसे ये देखिए, ये अंदर के हिस्से को अच्छी तरह से, और ये मैंने अलग कर दिया। अब आप ये देखिए, बहुत बड़ा ये चार्जर है। अब ये चार्जर को रिपेयर करना इतना आसान काम नहीं होता है, लेकिन हम ऐसे टेक्निक देंगे कि आप आसानी से इसे रिपेयर कर सकते हैं, बशर्ते आपकी ट्रेसिंग कुछ अच्छी होनी चाहिए, तब आप इसको समझ पाएंगे। तो आइए इसे रीओपन करके देखते हैं। ये आप देखिए, ये पूरा चार्जर आ गया। अब इसमें कौन-कौन से सेक्शंस हैं, आज इस वीडियो में आप सीखेंगे कि क्या-क्या होता है ये सब चीज़ें। तो आइए एक-एक करके बात करते हैं कि हम लोगों को जो मेन मेन कंपोनेंट से पहले ये देखिए, इसमें एक मॉसफेट ख़राब था, ये मुझे मॉसफेट चेंज करना है और सिग्नल भी चेक करना है। तो ये मुझे मॉसफेट मंगवानी पड़ेगी तभी कुछ इसमें हो सकता है, लेकिन फॉल्ट आइडेंटिफाई हुआ है कि मॉसफेट एक ख़राब है। अब इसमें से मेन है, हमें 220 वोल्ट एसी देना है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं कि ये आपको यहाँ से बिजली दी जाती है, ऐसे लगा के यहाँ पे हम जोड़ देंगे और ये हम प्लग लगाएंगे, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। लेकिन अब ये क्वेश्चन ये है कि ये क्यों गोल बनाई जाती है, ये गोल क्यों बनाई जाती है? आम चार्जरों में तो ऐसा नहीं किया जाता, लेकिन इसमें ऐसा क्यों किया गया है? आपके मन में ये सवाल आता होगा। आपने देखा होगा महिंद्रा के चार्जर वगैरह कि आपको पहले ये समझना है कि ये क्यों होता है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब हम इसमें बिजली देते हैं, एक तो बहुत ज़्यादा एम्पियर का ये चार्जर है और इस पर लोड अधिक है, तो ये तार बहुत ज़्यादा गर्म होगा और अनावश्यक सिग्नल अगर इस एसी के साथ आ रहा है तो ये क्या करता है, फिल्टर। यानी दो काम, यानी ये वायर ज़्यादा गर्म ना हो इसलिए गोल बनाई जाती है, यानी कॉइल के रूप में। साथ ही साथ इसमें अनावश्यक एसी के साथ कोई सिग्नल आ रहा है उसको भी ये फिल्टर करता है।
तो ये आप समझ चुके होंगे। अब हम लोग बात करते हैं कि ये एक और इसके साथ वायर आया हुआ है जो महिंद्रा का है ये। तो ये कनेक्टर हमें यहाँ जोड़िए, ये जोड़ना है। अब ये आपको, ये आपको बैटरी की सप्लाई आपको देनी है और ये आपको चार्जर में जाएगा। इस वायर को भी काफ़ी मोटा बनाया गया है और काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्शन इसमें दिया है धूल उल बचाने के लिए। अब इसमें ये जो वायर है ये प्लस और ये माइनस, बाकी आपको इसमें पीला और पीला, ऑरेंज, ब्लैक एंड ग्रीन ये वायर इसके साथ एक्स्ट्रा जोड़ा जाता है। बेसिकली ये वायर इसलिए दिया जाता है कि बैटरी पर एक छोटी सी पीसीबी लगी होती है, उसको सप्लाई प्रोवाइड कराया जाता है या उससे भी सप्लाई हम इस चार्जर के अंदर पहुंचाते हैं। तो बैटरी के द्वारा भी कुछ सप्लाई इसमें आती है जिसे ये सर्किट एक्टिव होता है, जिसे डीसी मोड वाले सर्किट को एक्टिव करता है। जैसे आप ये गौर से देख सकते हैं, ये वायर यहाँ से जुड़ा हुआ है। कुछ चार्जरों में यहाँ पे एक फेराइट कोर भी लगा हुआ होता है, वो अनावश्यक सिग्नल को लॉस करने के लिए लगाई जाती है। उसके बाद अब आते हैं इसमें से मेन मेन चीज़ें के बारे में जानते हैं कि ये क्या है, इसके नाम क्या है। तो आइए दोस्तों एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले हमने बी-, 220 वोल्ट एसी इन किया, उसके बाद ये डिस्टोर्शन फिल्टर कैपेसिटर से, और उसके बाद आते हैं तो ये लाइन फिल्टर कॉइल या आरएफ कॉइल कह सकते हैं, फिर ये डिस्टोर्शन फिल्टर कैपेसिटर, फिर उसके बाद और भी दो तीन और लगे हुए हैं डिस्टोर्शन फिल्टर कैपेसिटर। उसके बाद आप गौर से देखिए तो ये फ्यूज लगा हुआ है जो कि डीसी नहीं एसी फ्यूज है। ये एसी फ्यूज पैरेलल में लगा हुआ है जो कि आपको रबड़ के कैप में बंद है। ये इसलिए ऐसा किया जाता है क्योंकि हम इसका एम्पियर बढ़ाना चाहते हैं, यानी फ्यूज का एम्पियर बढ़ाने के लिए हमें पैरेलल में जोड़ना होगा, जो कि आप यहाँ से यहाँ देख सकते हैं जुड़ा हुआ है। उसके बाद अब हम बात करेंगे इस पॉइंट पर। ये आप देखिए एक, दो और ये तीन, जो कि वीडीआर है। आप गौर से देखिए, ये एक, दो और ये तीन पीले रंग का कंपोनेंट है, इसमें भी रबर कैप लगाई गई है। तो दोस्तों ये वीडीआर तीन जो which is attach in parallel direction, जो पैरेलल में जुड़े हुए होते हैं, तो ये पैरेलल में क्यों जुड़े हैं इतने? तो क्योंकि इसका एम्पियर बहुत ही ज़्यादा हाई होता है, तो मुझे ऐसा वीडीआर जोड़ना पड़ता है जो कि पैरेलल में ही जुड़े हुए होते हैं। साथ ही साथ इसमें रबड़ का कैप भी आप देख रहे होंगे, तो रबड़ के कैप तीनों में लगे हुए हैं। तो ऐसा इसलिए क्योंकि ये गर्म होता है और ये आपस में चिपकाया हुआ, तो ओवर गर्म ना हो, कुछ न कुछ लॉस हो जाए, ये टेम्परेचर इसलिए किया जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे ग्रीन रंग का कुछ कंपोनेंट आप देख रहे हैं, तो दोस्तों, मुख्य रूप से लोग इसे कहते हैं एनटीसी, तो मे बी ये एनटीसी भी हो सकता है और पीटीसी भी हो सकता है। तो हम कैसे पहचानेंगे? देखने में तो एक ही जैसा है, लेकिन कोई एनटीसी होता है और कोई पीटीसी होता है। तो बेसिकली अधिकतर ये देखने में आया है कि रिले के पास जो कंपोनेंट लगता है वो पीटीसी टाइप का थर्मिस्टर होता है। तो वो चेक करके हम क्लियर कर सकते हैं कि एनटीसी है या पीटीसी। देखने में बहुत सारे कंपोनेंट एक ही जैसे होते हैं, लेकिन उसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं ये यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से सिखाया जाता है। देखने में बहुत सारे कंपोनेंट एक ही जैसा होगा, लेकिन उसका नाम और काम अलग होगा, और कई बार उसका शकल सूरत बदल जाता है, जिसे समझने में दिक्कत आती है। तो उसे कैसे समझना है इसकी भी जानकारी यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से दी जाती है। तो आइए दोस्तों, अब अगले कंपोनेंट की तरफ बात करते हैं। यहाँ पे एक रिले लगा हुआ है, ये जो रिले है, और एक दूसरा भी कंपोनेंट है जिसे रिले कहते हैं। ये आप काले रंग का है आयताकार, और ये चौकोर है, तो ये दोनों ही रिले हैं जो कि एसी रिले कहलाएंगे, जो कि 220 वोल्ट एसी को ऑन करेगा। और जब तक ये सर्किट चालू नहीं होगा तब तक हमारे ये सर्किट में बिजली तक नहीं आएगी, यानी आगे की बिजली नहीं पहुंच पाएगी। उसके बाद हम चलें तो आगे बढ़ते हैं। फिर अगर आप गौर से देखिए तो यहाँ से यहाँ एक और कॉइल लगा है। तो ये कॉइल इतने ज़्यादा क्यों, यहाँ पे भी था कॉइल, यहाँ पे भी है कॉइल, तो इतना क्यों? क्योंकि ये ट्रैक जो है हमारा, ये पीसीबी ओवर गर्म ना हो इसलिए ये लगाई जाती। एक तरह से टेम्परेचर को कंट्रोल भी करता है, एक तरह से कहा जा सकता है कि टेम्परेचर को भी कंट्रोल करता है और अनावश्यक सिग्नल को भी लॉस करता है। ठीक इसी तरह से अगर हम आगे बढ़ें तो इस साइड भी बहुत सारी चीज़ें हैं। पहले मैं आपको इस साइड के बारे में बता दूं। अब आप गौर से देखिए तो काफ़ी अंदर आपको शायद दिख ना पाए, लेकिन मैं कोशिश करता हूं दिखाने का। ये जो लगा हुआ है ये कंपोनेंट, ये भी एक जंपर नुमा कैपेसिटर्स है, लेकिन ये जंपर नुमा कैपेसिटर्स है, ये मेन कैपेसिटर है, ये जंपर नुमा कैपेसिटर है, लेकिन देखने में कैपेसिटर की तरह दिखता है, लेकिन रियल क्या है ये हम यहाँ से यहाँ पता कर लेंगे। तो ये क्या है, एक तरह से डायोड है। क्यों, कैसे पता चला? क्योंकि ये इसका शेप जो है रबड़ के अंदर बैक पैक है और ये देखने में ट्रांजिस्टर की तरह है, लेकिन लोग अक्सर इसे क्या समझते हैं, कैपेसिटर, लेकिन है क्या ये डायोड, क्योंकि इसके दो पिन हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे एक और डिस्टोर्शन फिल्टर कैप्सूल लगाया गया और फिर आपको ये तीन मेन फिल्टर कैपेसिटर लगाए गए हैं और फिर इसके साथ आपको सर्ज के लिए ये पीले पीले नॉन पोलराइज कैपेसिटर लगाए गए हैं।
तो ये चीज़ें आपको बता दिया गया है। अब इसमें स्विचिंग कहाँ है, ब्रिज कहाँ है, ये हमें समझना है। तो अब एस एम ट्रांसफार्मर कहाँ है ये हमें समझना है। तो अब आते हैं, यहाँ तक मैंने बता दिया। आप देखिए हर कैपेसिटर के साथ एक सर्ज बाईपास कैपेसिटर्स भी लगाए गए हैं। उसके बाद अगर हम बात करें इस साइड में जहाँ से मैंने मॉसफेट हटाई है जो कि ख़राब है, हालांकि इस सर्किट में यहाँ पे लगा हुआ कुछ और कंपोनेंट भी ख़राब है जो मुझे चेक करना होगा। यहाँ से मैंने खोला है, यहाँ पे देखिए एक तो ये बाहर निकाला हुआ ये मॉसफेट है और यहाँ पे तीन मॉसफेट यानी स्विचिंग मॉसफेट लगाई गई हैं। हालांकि कंपनी वालों ने क्या किया है कि चार मॉसफेट का जगह दे रखा है, एक दो तीन और ये चार। यहाँ देखिए ये एक मॉसफेट, दो मॉसफेट, तीन मॉसफेट और चार मॉसफेट। तो ये चार चार मॉसफेट क्यों लगा हुआ होता है इसकी भी जानकारी आपको अच्छी तरह से दी जाती है। उसके बाद दोस्तों अब आते हैं ये इस साइड में जो कंपोनेंट लगा हुआ है जो शायद आपको दिखे नहीं अंदर में ये, लेकिन मैं उलट के दिखा सकता हूँ। ये पिने ध्यान से अगर देखेंगे तो काले रंग का कंपोनेंट है जो चार पिन का है, जिसे ब्रिज कहेंगे। जैसे कि ये देखिए ब्रिज के पिने एक दो तीन और ये चार, जो कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, जो काफ़ी पैक्ड होता है और लोग देख करके ही डर जाते हैं कि मेरे से नहीं होगा। कहते हैं कि इस लाइन में पीछे नहीं हटना है, हर हालत में अगर इंसान ने ये चीज़ बनाई है तो ज़रूर ठीक किए जा सकते हैं, बशर्ते हमारे पास नॉलेज हो तो और कंपोनेंट हो तो। फिर आते हैं दोस्तों ये ब्रिज के बाद आप अगर गौर से देखें तो आर जीरो जीरो फाइव लिखा हुआ है, यानी ये क्या है, एक रजिस्टर्स जिसे शंट रजिस्टर हम कह सकते हैं। ये शंट रजिस्टर की तरह काम करेगा। उसके बाद अब हम आते हैं कुछ इस साइड में, ये जो आप मेन एसएम ट्रांसफार्मर है जो मुख्य एसएम ट्रांसफार्मर कहलाता है वो। उसके बाद ये आपको आउटपुट है, आउटपुट फिल्टर कैपेसिटर्स, ये बहुत सारे आउटपुट फिल्टर कैपेसिटर्स लगाए गए हैं। फिर ये आउटपुट फिल्टर कॉइल है, फिर आउटपुट फिल्टर कैपेसिटर्स, फिर ये फाइनली आपको बैटरी का कनेक्टर यहाँ से जुड़ेगा, जो कि ये पॉइंट है लाल और काला, इसमें आप जोड़ सकते हैं ऐसे कुछ यहाँ पे डाल के ऐसे डाल सकते हैं और यहाँ भी डाल करके जोड़ सकते हैं, जो कि बैटरी की सप्लाई यहाँ से आउट होकर के जाती है। ऐसे आप दबा करके जोड़ देंगे तो पहुँच जाएगा अंदर। इसी तरह से दूसरा भी जुड़ता है।
इसी तरह से पुश करके हम जोड़ सकते हैं। उसके बाद अब आते हैं, यानी यहाँ से आउटपुट होगा। अब आते हैं मेन टॉपिक पर जो काफ़ी क्रिटिकल है, वो आपको समझना है। जैसे ये आईसी, ये आप देखिए आठ पिन की आईसी लगी है, फिर ये आईसी लगी है, तो ये सब है क्या? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये चीज़ थोड़ा सा टफ पड़ता है, फिर भी हम यहाँ पे बड़ी आसानी से उसको समझा देते हैं। फिर भी आप इसकी वीडियो में थोड़ा सा क्लू दे देता हूँ। ये क्या है? ओसिलेटर, ये ओसिलेटर आईसी है, फिर ये भी ओसिलेटर आईसी है। ये दोनों मिल करके क्या करते हैं, इन स्विचिंगों को चलाते हैं। जो यहाँ पे स्विचिंग मॉसफेट लगा था उसको चलाने का काम करता है। उसके बाद ये एक छोटा सा ट्रांसफार्मर लगा है जो एसी सेंसिंग ट्रांसफार्मर कहा जाता है। एसी सेंसिंग ट्रांसफार्मर है जो एसी को सेंस करता है। उसके बाद आप अगर इस बोर्ड को गौर से देखें तो ये बहुत सारे कंपोनेंट इस पे लगे हुए हैं। तो इसमें कुछ कंपरेटर होते हैं, कुछ बफर्स होते हैं, वो आपको ट्रेस करना होता है कि किसे कहते हैं बफर, किसे कहते हैं कंपरेटर, और इसके नंबर से भी आप जान सकते हैं, डाटा शीट से भी आप जान सकते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं इस हिस्से की तरफ, आप देखिए अगर गौर से देख सकें तो ये जो कंपोनेंट हैं, ये मेन कंट्रोलर आईसी है जो कि क्वाड टाइप की बनी हुई है। तो मेन कंट्रोलर आईसी है जो कि ये पूरे चार्जर को कंट्रोल करता है, टेम्परेचर को सेंस करता है, एम्पियर को सेंस करता है। और जो ये चार्जिंग स्टेटस के लिए कुछ एलईडी लगाई गई हैं, ये एलईडी को भी ऑन ऑफ कराना, कराने का काम करता है, फुल इंडिकेशन का काम कराना करता है, चार्जिंग ऑन हो गया कि नहीं हो गया इसका भी इंफॉर्मेशन इसी से मिलती है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो एक और कंपोनेंट लगा हुआ है, एक ग्रीन रंग का कंपोनेंट जो कि <coughs> थर्मिस्टर का काम करता है। थर्मिस्टर, तो ये थर्मिस्टर का काम करता है, यानी ये थर्मिस्टर ही है जो टेम्परेचर को कंट्रोल करता है या गर्मी को कंट्रोल करता है। उसके बाद अब हम लोगों को लास्ट वाले पॉइंट की तरफ चलना है कि जब यहाँ पर जो ये लगा हुआ है एक और जो ट्रांसफार्मर जैसा दिखता है, लेकिन ये ट्रांसफार्मर नहीं बल्कि कॉइल है। और ये उसमें जो स्पार्किंग वगैरह आता है, जब चा-, चार्ज, चार्जर काम करता है, स्विचिंग होती है तो अनावश्यक सिग्नल निकलता है, तो ये उसे कंट्रोल करने की कोशिश करता है। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में जो मेन मेन कंपोनेंट था वो मैं आपको बता चुका हूँ।
कि कोई भी अगर चार्जर महिंद्रा का आए, इसे छोटा भी आता है, बड़ा भी आता है, तो इसमें मेन कंपोनेंट के बारे में मैंने इसमें पूरी जानकारी दी है। और ब्रीफ जानकारी के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमसे आके मिल सकते हैं, मल्टीटेक विजिट कर सकते हैं। इसी तरह की ट्रेनिंग हम लोग देते हैं। तो ये वीडियो में आपको कैसा लग रहा है, ये मेरा वीडियो आप मुझे ज़रूर बताएंगे। हमने इसमें पूरी कोशिश की है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इतने से ही आपको पूरा काम ये कर पाएंगे। आपको यहाँ पे एक बार विजिट आकर के डेमो क्लास ले करके देखना होगा और उसके बाद जितना ब्रीफ आपको नॉलेज चाहिए वो मैं आपको दूंगा। जैसे कि हमारे ये लाए थे तो इन्होंने कहा कि सर इसके बारे में कुछ बताइए और समझाइए, तो मैंने इसे बताने की कोशिश की है। अभी इसमें एक मॉसफेट और है, बाकी इसको आराम से बैठ करके खाली टाइम में थोड़ा सा देखूंगा, फिर इसमें मेन क्या प्रॉब्लम है ये भी इनको बताऊंगा। तो ये इन्होंने लाया है और ये जनाब लाए हैं और इन्हीं का ये चार्जर। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों मुझे ज़रूर बताएं। Thank you, thank you very much दोस्तों।